Good morning class KG2 बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे Knowledge House, है ना। हम लोग ने बहुत दिनों से ये बुक नहीं पढ़ी, तो अब चलिए हम लोग आज Knowledge House पढ़ते हैं। और इसमें बच्चों आप लोगों ने ये सब लर्न कर लिया है ना, जो हम लोगों ने पढ़ा था, जो लर्न करने वाली चीज़ें हैं उनको आपने लर्न किया था ना। जैसे कि ये वाला हम लोगों ने पढ़ा था चैप्टर, स्कूल में क्लासरूम में क्या-क्या चीज़ें होती हैं, फिर पार्ट्स ऑफ बॉडी, ये तो मस्ट है, आपको ये बिल्कुल लर्न होना चाहिए, पार्ट्स ऑफ बॉडी है ना, विद स्पेलिंग। और फिर था सेंस ऑर्गन्स थे ना, फाइव हम लोगों के सेंस ऑर्गन्स जो होते हैं, ये भी हमने बताया था आपको। फाइव सेंस ऑर्गन्स कौन-कौन से हैं, ईयर है, आईज है, नोज, टंग और स्किन, है ना। फिर क्या था, शेप्स था, शेप्स नेम भी थे, इनको भी आपको लर्न करना है। हम्म, और कलर्स हैं, फिर फ्रूट्स थे, ये हम लोगों ने पढ़े थे फ्रूट्स नेम, और फिर वेजिटेबल्स नेम, वेजिटेबल्स और ये लीफी वेजिटेबल्स भी पढ़ा था ना। तो अब हम लोग आज पढ़ेंगे domestic animals and their babies. So take out this book and open page number 18, domestic animals and their babies, chapter 10। हम्म, आपने बुक निकाल ली। तो बच्चों, डोमेस्टिक एनिमल्स क्या होते हैं? डोमेस्टिक एनिमल्स वो होते हैं जो हम लोग घर में रखते हैं और वो हमारे काम आते हैं। जैसे देखिए काऊ है, वो मिल्क देती है, काम आती है ना हमारे। बफेलो भी, और ये कैमल, कैमल भी काम आता है, कैमल भी मिल्क देता है। और ये, अ, बोझ, जो बोझा होता है लोड, उसको भी ये ले जाता है इधर से उधर। और ये रेगिस्तान, राजस्थान में पाया जाता है और रेगिस्तान में ये चलता है जहाँ पे रेत होती है। हम्म, तो इस तरह ये डोमेस्टिक एनिमल्स वो होते हैं जो इनको हम घर में रखते हैं और वो हमारे काम आते हैं। हम्म, तो इनके बेबीज़ हैं, देखिए लिखा है ना, domestic animals and their babies. तो चलिए हम लोग डोमेस्टिक एनिमल्स के बारे में देखते हैं कौन-कौन से हैं और उनके बेबीज़ को क्या कहते हैं। बच्चों आप लोगों को क्या कहा जाता है? चिल्ड्रन ना, आप लोगों को चिल्ड्रन कहा जाता है ना, जो बच्चे होते हैं उनको चिल्ड्रन कहा जाता है। तो इसी तरह जो भी एनिमल्स हैं उनके भी बेबीज़ को क्या कहा जाता है, ये आपको पता होना चाहिए। हाँ, तो सबसे पहला है कौन सा डोमेस्टिक एनिमल? काउ।
काउ। और इसके बेबी को क्या कहते हैं? काफ। इसके बेबी को बच्चों क्या कहते हैं? Calf. C A L F, calf. C A L F, calf. Cow के बेबीज को काफ कहते हैं। हम्म फिर कैमल के बेबीज को भी बच्चों काफ ही कहा जाता है। C A L F, calf. Camel के बेबीज को भी काफ ही बोलते हैं। और ये जो बफेलो है इसके बेबीज़ को भी काफ ही कहते हैं। तो ये तो बहुत ही आसान हो गया ना आपके लिए कि काउ, कैमल एंड बफेलो के बेबीज़ को काफ कहा जाता है। हम्म फिर आया गोट। गोट के बेबी को क्या कहते हैं? Kid. K I D, kid. Goat के बेबी को क्या कहते हैं? किड। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना बेबीज़, जिसके भी जो सारे बेबीज़ हैं सब बहुत प्यारे लग रहे हैं ना। जैसे कि आप लोग प्यारे लगते हो, है ना। जब आप आप लोग अभी छोटे हो ना तो सब प्यारे लगते हो ना। तो इसी तरह जो भी एनिमल्स के बेबीज़ हैं वो सब भी बहुत ही स्वीट लवली लग रहे हैं, है ना। मुझे तो लग रहे हैं। देखिए ये गोट का जो किड है कितना प्यारा लग रहा है, है ना। चलिए फिर नेक्स्ट हम लोग इसको, आपको ये लर्न कर लेना है। काउ, कैमल, बफेलो के बेबीज़ को क्या कहते हैं? काफ। और गोट के बेबी को किड। अब चलिए नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग देखते हैं अब कौन सा डोमेस्टिक एनिमल है। हॉर्स। हॉर्स के बेबी को फोल कहते हैं। हॉर्स के बेबी को क्या कहते हैं? फोल। और डंकी के बेबी को भी फोल कहते हैं। तो ये दो जो एनिमल है, domestic animal, horse and donkey, इनके बेबी को कहते हैं foal. F O A L, foal. फिर नेक्स्ट है शीप। शीप क्या है? भेड़। भेड़ से हमें क्या मिलता है बच्चों? हम लोग को वूल मिलता है ना। तो ये भी डोमेस्टिक एनिमल है, इसको भी घर में रखा जाता है। तो ये क्या है? शीप, और इससे हमको मिलती है वूल। और देखिए ये हम लोग के हेल्प ये आता है ना काम। और फिर शीप के बेबी को कहते हैं lamb. L A M B, lamb. देखिए इसका बेबी भी कितना प्यारा लग रहा है। शीप के बेबी को क्या कहते हैं? लैम्ब। तो बच्चों आपसे ये क्वेश्चन किया जाएगा, तो आपको सब बताना होगा कि इसके बेबी को क्या कहते हैं। काउ, कैमल, बफेलो के बेबी को काफ कहते हैं, गोट के बेबी को किड कहते हैं, फिर हॉर्स और डंकी के बेबी को फोल और शीप के बेबी को लैम्ब।
तो ये इतना आप पहले आज लर्न कर लेना, ओके, विद स्पेलिंग ये आपको लर्न कर लेना, ओके। ये देखिए हॉर्स और डंकी के बेबी को foal, F O A L foal. फिर शीप के बेबी को लैम्ब। हम्म, यहाँ पे बच्चों क्वेश्चन भी यही पूछा गया है कि what is the, what is the young one of a horse called, तो फोल आप बोलोगे। हम्म, तो ये आपको लर्न कर लेना है, फिर हम लोग आगे पढ़ेंगे। ओके, ओके बच्चों, बाय।